नमस्कार दोस्तों आपका स्वागत है हमारे चैनल डिग्रेवाला ठिक्यदार में तो हमने जैसे इस चैनल पर AutoCAD की प्लेलिस्ट बनाई है कि AutoCAD टुटोरियल फॉर बिगनर्स तो आज हम इस प्लेलिस्ट में एक नया वीडियो एड करने वाले हैं जिसे हम नाम देंगे AutoCAD Unit Setup तो AutoCAD में Unit कैसे सेट की जा सकती है यह हम आज यहाँ देखेंगे तो हमारे चैनल पर अब तक हो गए है 126 सब्सक्राइबर्स सब्सक्राइबर्स सुट्राइबर्स यह दोस्तों हमारा चैनल सब्सक्राइब करने के लिए एसे ही आप हमें सब्सक्राइब करतेot तो चलिए दोस्तों देखते हैं हम आज AutoCAD में Unit2 से सेट की जा सकते ह्यां तो यह हमारा AutoCAD का जो बनाना रहता है वो feet and inches में बनाना रहता है तो दोस्तों हम अर्खिटेक्चरल यूज करेगे और प्रिसीजन हम रखेंगे 0 feet 0 inches फिर इसके बाद आता है यह तो यहां से हो गया पर हम हमें फिर से primary unit set करने रहती है जो हमें विलेगा Dimension Style Manager में तो Dimension Style Manager open करने के लिए हम प्रिस करेंगे Command Line पर D और Enter प्रिस करेंगे उसके बाद हमें कुछ ऐसा दिखाई देगा यह दिखाई देने के बाद हम इसे मौडिफाइ करेंगे मौडिफाइ करने के लिए हमें primary units में जाएगे primary units में देखें दोस्तों यहां पर भी decimal है तो हमें इसे भी change करना है तो और प्रिसीजन हम लिए जीरो फिट जीरो इंचेस यह हो गया है दोस्तों हमारा unit setup तो जैसे ही हमें हमारे इसमें कभी कभी alternate units भी दिखाई शो करनी पड़ती है तो हम इसे लिए alternate units का भी यूज़ करेंगे तो हम दोस्तों वह आगे देखेंगे क्या होता है हम प्रेस and then close अभी हम line बनाएंगे कुछ 2 feet की तो जैसे हम बनाएंगे 2 feet की line बन गई है दोस्तों तो हमें देखना है कि यह सही में 2 feet की line है या नहीं तो हम जाएंगे linear dimension linear में और हम देखेंगे कि यह सही में 2 feet ही है या नहीं तो देखें दोस्तों यह है 2 feet की line पर हमें अभी दिख र कर देंगे तो हम इस तेक्स की हाईट बढ़ने के लिए फिर से से प्रेस्ट करींगे दिए से मलावे देन के बाद हम जाएंगे टेक्स्ट में text में देखिए दोस्तो height यहां पर दी है तो हम करेंगे इसे 4 inches enter symbol and arrows में जाएंगे दोस्तो उसकी भी size हम बढ़ा देंगे इसकी कर देंगे हम 2 inches then ok then set current close देखिए दोस्तो अब बहुत बढ़ा दिखने लग गया है तो हम इसकी size छोटी भी कर सकती है फिर से d enter modify फिर हमसे फिर से जाएगे इसमें then हम कर देंगे इसे 2 inches and then देखते हैं कितना फरक पड़ता है set current close तो देखिए दोस्तो तो यह हमने AutoCAD में unit set कर ली तो केसे करी दोस्तो यह आपने इस वीडियो में देख लिया है आगे इसी तरह के कुछ नए वीडियो आएगे आगे हम सिखेगे commands मतलब यह जो commands यहाँ दिख रही है तो हम इसे सिखेगे आगे के वीडियो में थैंकि दोस्तो आप एसी हमें support करते रही है और हम इसी की तरह को नए नए वीडियो आपके लिए इस चैनल पर लाते रहेगे हमारी प्लेलिस्ट में हम आपको AutoCAD from beginners to advanced level तक सिखा देंगे दोस्तो थैंकि सुमिल दोस्तो हमारे चैनल दिख्रिवाल ठेकेदार को सब्सक्रा चीर्स